लोकसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और कांग्रेस के नेता rahul gandhi के बीच में वाक युद्ध हुआ, जुबानी जंग हुई और राज्यसभा में मोदी वर्सेज अपोजिशन हुआ। आज जब नरेंद्र मोदी वहां राष्ट्रपति के अभिभाषण पर चली चर्चा का उत्तर देने आए तो जब से नरेंद्र मोदी ने लगभग दो बजे से बोलना शुरू किया और पौने चार लग के आसपास तक वो बोले, एक भी क्षण ऐसा नहीं रहा जब विपक्ष की ओर से नारेबाजी नहीं हुई हो। तो यहां मुकाबला था मोदी वर्सेज ऑल अपोजिशन। ये दृश्य भी शायद पहली बार हो रहा होगा, क्योंकि मैंने बहुत लंबे समय तक parliament को कवर किया है एक पत्रकार के नाते। प्रधानमंत्री के भाषण के बीच-बीच में तो हंगामे होते रहे, लेकिन प्रधानमंत्री के भाषण में आद्योपांत नारा लगता रहे, ऐसा बहुत रेयर शायद कभी हुआ हो। तो ये दो मुकाबले हुए, दो राउंड हुए, दो मैच हुए, आप कुछ भी कह लीजिए। एक राहुल वर्सेज मोदी और दूसरा Modi versus all opposition Rajya Sabha, और लोकसभा में राहुल बनाम मोदी। rahul gandhi, और या यूं कहिए कि समूची कांग्रेस और लगभग पूरे विपक्ष ने इन दोनों सदनों में मूल कोशिश ये की कि adani के मसले को प्रमुखता दी जाए और गौतम adani के कारोबार में गड़बड़ी है, कारोबार को अनुचित रूप से प्रोत्साहित, प्रोत्साहन, संरक्षण दिया गया है, इस ढंग से करके प्रधानमंत्री को घेरा जाए, नरेंद्र मोदी को घेरा जाए। और इसकी शुरुआत rahul gandhi ने लोकसभा में की। उन्होंने प्रधानमंत्री पर सीधे और तीखे आरोप लगाए, लेकिन फोकस एक बिंदु तक था, adani और मोदी। मोदी जब रिंग में आए, मैदान में उतरे, तो उन्होंने लोकसभा में अपने 88 मिनट के भाषण में adani का आ नहीं बोला, rahul gandhi का रा नहीं बोला, लेकिन हमलों में कोई कोताही नहीं, चुन चुन के एक से एक हमला। कांग्रेस को आ, के प्रथम परिवार का लोकसभा में प्रधानमंत्री ने उल्लेख नहीं किया नाम का, जो कुछ कहा बिना नाम के कहा। बड़ी चर्चा हुई। लेकिन प्रधानमंत्री आज जब राज्यसभा में आए तो यहां भी उन्होंने उस उन दो मर्यादाओं का तो पालन किया, ना अडानी का आ बोला ना राहुल का रा बोला। लेकिन यहां खड़गे जी को लपेट लिया नेता विरोधी दल मल्लिकार्जुन खड़गे, और सबसे तीखा हमला मोदी ने राज्यसभा में ये कर दिया कि जब नारेबाजी हो रही थी, मोदी का भाषण समापन पर था, तो उन्होंने छाती ठोक कर कहा कि एक अकेला कितनों पर भारी। और भाजपा अपने अनुभव से जिन मुद्दों को मानती है कि मुद्दे देश के मन को छूते हैं, उन सब मुद्दों को प्रधानमंत्री ने आज राज्यसभा में और कल लोकसभा में छुआ है। राष्ट्र के गौरव का मसला हो, राष्ट्र के पुरुषार्थ का मुद्दा हो, पिछड़ों का, दलितों का, आदिवासियों का, महिलाओं का मसला हो, प्रधानमंत्री ने एट लेंथ इन मुद्दों को छुआ। ये सारे वो मुद्दे हैं जो चुनाव के गणित में बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। उन सबको छुआ और उन भावनात्मक मुद्दों को भी छुआ जो परिणाम दे, जो टाइम एंड टेस्टेड है। प्रधानमंत्री ने राज्यसभा में कहा कि ये किसी एक परिवार की जागीर नहीं है देश, और लोकसभा में उन्होंने कहा था कि कुछ लोग परिवार के लिए राजनीति में हैं, जी रहे हैं, हम देश के 25 करोड़ परिवारों के लिए। यहां मोदी रुके नहीं राज्यसभा में, उन्होंने कहा कि देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के नाम पर देश में लगभग 600 से ज्यादा योजनाएं हैं, लेकिन क्या कारण है कि गांधी परिवार ने नेहरू सरनेम लगाने से भी परहेज किया? मोदी ने पूछा कि भाई अगर आदमी इतना महान था तो सरनेम क्यों छोड़ दिया? अब यह विषय विमर्श का विषय बनेगा देश के गांव में, चौक पे, चौराहे पर, चाय की दुकान पर। ये मोदी जानते हैं। देश का विमर्श सेट करना, देश किस मुद्दे पर चर्चा करे, चौराहे पर खड़ा होकर, दुकान पर, बाजार में, हाट में, खेत पर, वो वो सेट करना जानते हैं। कांग्रेस वहीं पर चूक जाती है। इस दो दिवसीय जंग का अब फैसला इस बात से होगा कि जनता जो है ना, गांव देहात कस्बों की, भारत की, वो किसके द्वारा सेट किए गए नैरेटिव पर बात करती दिखती है आने वाले दिनों में। यहां से ये समझ आएगा। लड़ाई मूल रूप से ये जो दो मैच हुए हैं, एक तो विशुद्ध राहुल वर्सेज मोदी था, दूसरे में मोदी वर्सेज ऑल था। इसलिए मैं आपसे शुरू कर रहा हूं, चूंकि मसला rahul gandhi और का मुख्य है। प्रधानमंत्री की दो बातें सवाल के तौर पर रख रहा हूं सामने। उन्होंने कहा कि एक अकेला कितनों पर भारी, और दूसरा उन्होंने कहा कि 600 योजनाएं जवाहरलाल जी के नाम पर हैं, लेकिन उनके परिवार का कोई आदमी, उनकी परिवार के आज के वंश का, पीढ़ी का कोई आदमी नेहरू के नाम का सरनेम रखने में शर्मिंदगी क्यों महसूस करता है? जो बात रत्नाकर सिंह से मैंने पूछी और जो उन्होंने जवाब दिए, ये आप समझ लीजिए ये एबीसीडी है राजनीति की। जो सवाल पूछा जाए उस पर नहीं बोलो, जो आपको बोलना है उस पर बोलो। ये मूल मंत्र है, ये सब पर लागू होता है। रत्नाकर हो, शालिनी हो, चाहे इमरान साहब हो, चाहे पांडे जी हो, चाहे कोई जी हो, यही लोकसभा में, यही राज्यसभा में, यही संयुक्त राष्ट्र संघ में भी होता है। ठीक, इसलिए ज्यादा महात्मा कोई न बनो भैया, हमको मालूम है जन्नत की हकीकत क्या है। एक adani का बड़ा शोर है, कई लोगों ने हमसे भी कहा कि अग्निहोत्री जी आप adani पर नहीं बोले, तो चलो बाकी तो बहस चलेगी, तो हम लोग बेचारे, मैंने कहा नहीं adani पर कुछ बोल ही देता हूं। मेरा अपना मानना है, कोई माने या ना माने, तुलसी का पत्ता लेके गंगा जल हाथ में लेके प्रयाग में खड़े हो जाओ तो भी मैं नहीं मानूंगा। हाँ, मोहल्ले का जो नेता है पांडे जी, मोहल्ले स्तर का भी जो नेता है ना, शहर का नहीं, उसके पास भी एक adani होता है। क्या जो मोटरसाइकिल बैठा ले जाता है उसको कहते चलो भैया हम ले चल लेते हैं, तेल डलवा लेते हैं, हैं? वो कहते जाओ पान लगवा के ला दौड़ के, हैं? और एक सिगरेट भी पकड़ लो, क्या उसका पैसा थोड़ी देता नेता, ना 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 ना, क्या। और यही मोहल्ले से शहर, शहर से जिला, जिला से प्रदेश, हमने सबके पास adani देखे। क्या adani एक नाम नहीं है, ये प्रवृत्ति है भारत की राजनीति की। ठीक, आप कहोगे मैं नाम ले लेके बता दूंगा किसका adani कौन, आप जानते हो मुझे क्या।
इसलिए इस पर मैं बहस नहीं करता। बहुत सारे लोगों ने पूछा अडानी पे आपका क्या विचार है? मैंने देश में और बहुत समस्याएं हैं यार, अडानी पे विचार करने के लिए बहुत विद्वान बैठे, मैं क्या विचार करूंगा? मुकदमा करो, जेल जाए। एक बात कहूं, सब पर लागू है, नेहा से लेके और हर पार्टी पर। बड़े नेता के यहां, किसी पार्टी के नेता हो, बड़े नेता के यहां कोई बड़ा उद्योगपति, अडानी, अंबानी, बिरला इस स्तर के हैं, आपको जनता दरबार में एप्लीकेशन लिए लाइन में लगा मिला, जिसको पुलिस वाले करो सीधे खड़े हो? नहीं। वहां ननकू मिलेगा, रज्जाक मिलेगा, Amitabh Agnihotri मिलेंगे, ठीक। हर के घर में ड्राइंग रूम में, किचन में, बेडरूम में खाना खाता, कॉफी पीता मिलता है बड़ा आदमी। मैंने आज तक नहीं देखा कि किसी ने अबानी, अंडा, क्या नाम है, गौतम अडानी, अनिल अंबानी, फलान ढिकाना और सारे नाम जोड़ दो, है ये कहीं जनता दरबार में लगे हो, कांग्रेस, भाजपा, सपा, बसपा, टीआरएस, पीआरएस, किसी पार्टी में क्या? और आज तक ऐसा नहीं देखा कि जिसके पांव में चप्पल नहीं हो, धोती फटी हो, गरीब हो, किसान हो, वो किसी नेता के साथ ड्राइंग रूम पर बैठ के खाना खा रहा हो डाइनिंग टेबल पर, यह भी नहीं देखा। इसलिए हमें माफ करना भाई बहस में, ठीक। ये अपना चुटकुला आप लोग चलाते रहो, अच्छा है सेहत के लिए, लेकिन मेरी पोजीशन ये है, मैंने कहा ये मैं स्पष्ट कर दूं, कोई नेता मुझे ऐसा नहीं मिला जिसके पास अडानी नहीं हो। मैं फिर कह रहा हूं, अडानी व्यक्ति नहीं, प्रवृत्ति है, करेक्टर है। बताइए, कोई गाड़ी दे जाता, कोई ड्राइवर की तनख्वाह दे रहा, कोई तेल डलवा रहा, ये तो शहर में है नेतागिरी घाल। भैया कीर्ति निधि जी गलत कहा, पांडे जी ने सच्ची बता दो, कभी तो सच बोलो यार, आपके लिए अकेले थोड़ी ना बोला है, आम आदमी के लिए भी बोला, कांग्रेस के लिए भी, भाजपा के लिए भी। आप सब लोग मेरे मित्र हो, मैं भी देखता ही हूं, आंख में चश्मा तो लगाता नहीं हूं। एक बड़े चिटफंडिया थे उत्तर प्रदेश से हैं, थे क्या? हर पार्टी के मुखिया को मैंने उनकी बगल में बैठे देखा। क्या ये तो एलआईसी से गया पैसा, तब भी इसका कोई लिखत पड़ा था, वो तो दस रुपया वाली पर्ची काटते थे, नहीं जानते हैं? वो सत्यनारायण कथा कर रहे थे, कथा कर रहे सत्यनारायण की। कौन नेता अभिनेता जिसने पैसा नहीं लगाया वहां? अब सब गंगा में खड़े हो रहे हो, बड़ा भारी तुलसी पत्ता हाथ में लेकर कह रहे हो कि ना जी, ऐसा नहीं करो यार। कांग्रेस का मूल प्रश्न है कि भाई राहुल जी ने जो सवाल उठाए उस पर नहीं बोले। हालांकि कांग्रेस भी उस बात पर नहीं बोल रही कि जो प्रधानमंत्री ने पूछा है कि भाई जवाहरलाल जी का जो सर, इतना महान व्यक्तित्व और उनका जो सरनेम है वो उनके वंशजों ने बाद में त्याग ही दिया।
दोबारा फिर किसी ने अपने मान लो फिरोज गांधी के मान मिले, इंदिरा जी के बच्चों में आ जाता नहीं। इस पूरे मसले, adani के पूरे मसले का राष्ट्रवाद से कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। यह अर्थशास्त्र का मसला है, राष्ट्रवाद का नहीं। एक चीज तो ये क्लियर करो, ठीक ना? देशी का मसला ना विदेशी का मसला। मैं ना हिंडनबर्ग जानू ना adani को जानू। गलती की मुकदमा होगा, जेल जाएगा, क्या फर्क पड़ रहा है? दूसरा उद्यमी आएगा, कोई इतना बड़ा विषय नहीं। मैं तो चंद्रशेखर जी के मिजाज का आदमी हूं। ए के मिश्रा जी को शायद कहीं जरूर उनके पढ़ने में संज्ञान में आया हो, एक बार बोफोर्स पर चर्चा हो रही थी, बड़े हंगामा हो रहा, चंद्रशेखर जी खड़े हुए थे इसमें, उनने कहा भाई ये थानेदार के लेवल का मामला है। मैं उसी भाव का आदमी हूं। गलती की है, धोखाधड़ी की है, अदालत है, रेगुलेटरी कम इंस्टीट्यूशन है, वहां जाइए। और मुझे एक बात नहीं समझ में आती, ये, इस ढंग की चीजों से ये देश में कभी कोई प्रश्न वो चुनावी मुद्दा बना है क्या? नहीं ना। घनश्याम दास जी बिड़ला, जमुना लाल जी बजाज, गांधी जी के बहुत नजदीकी थे, कभी मुद्दा नहीं बनता ये ना। और सब जानते हैं कि नेताजी का कुर्ता कौन लाता है, चप्पल कौन दिलाता है, गाड़ी में तेल कौन डलाता है, इसलिए इस विषय नहीं चलो। भैया लतीफ साहब, दिल्ली में तो गजब हो गया दोस्त, चुनाव हो गया एमसीडी का और दिल्ली की जनता ठगी है, अभी तक मेयर नहीं चुन पाई है। जब चुनाव की नौबत आती है, आप और भाजपा दे लट्ठम लट्ठ लट्ठम लट्ठ लट्ठम लट्ठ और करके सदन तो हो जाता है स्थगित, उसके बाद दोनों लोग धरना दिल्ली की सड़कों पे पोस्टर वॉर करने पे निकल आते हो। आज भी मैं देख रहा था आपका और भाजपा का कुछ चल रही है दिल्ली में, ये भी दूरबीन लिए बैठे थे, आप भी दूरबीन लिए बैठे थे, तो कैसे चलेगा भैया? जनता समझ ही नहीं पाती कि जब हम वोट दे दिए, वोट दिए हुए इतने समय बीत गया तो अभी तक मेयर क्यों नहीं मिला, और सब चूहा वो आइस पाइस खेल रहे हैं नेता। एक कड़ा सवाल पूछता हूं, बड़ा कड़ा नहीं बड़ा, आ, ये जो दो मैच हुए, एक लोकसभा का और एक राज्यसभा का, ठीक, दोनों मैचों को आपने देखा एक राजनीतिक व्यक्ति के तौर पर। एक में राहुल वर्सेज मोदी लड़ाई थी और दूसरे में मोदी वर्सेज ऑल अपोजिशन, ठीक। ऐसा भी पहली बार हुआ संसद में कि प्रधानमंत्री के आदरणीय सभापति कहने से लेके और धन्यवाद करने तक पूरे अद्योपांत नारा लगा हो। कभी ऐसा नहीं हुआ। नारे लगे हैं, बहुत बहुत नारे लगे, लेकिन हमें पूरा वक्त नहीं लगे। क्या भैया देखो पांडे जी, जिनकी चर्चा चल रही ना, अडानी अडानी हो रहा है पूरे देश में, क्या कौन मुख्यमंत्री ऐसा है जो उनको प्रणाम करके गुलदस्ता नहीं भेज रहा कि हमारे प्रदेश में आओ ना तुम्हें मेरी कसम है, बगल से निकल जाते हो अच्छा नहीं लगता। क्या बोले हम बॉर्डर पे मिलते हैं नमस्ते करने के लिए। कौन नहीं कर रहा? सब कर रहे हो, सब कर रहे हैं। उसमें कांग्रेस के मुख्यमंत्री भी हैं, नहीं है क्या? एक एक मिनट मुझे बताइए, किसी जो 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 किसी एक मिनट भाई, किसी ने ये एक मिनट एक मिनट ना भी नहीं ना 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 एक मिनट रुकना होगा।
नहीं नहीं चाहिए। ये ये देश के बड़े देखिए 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 सवाल ये नहीं है सवाल ये नहीं सवाल सवाल देखिए इसको गलत में देखिए
किसी ने ये नैतिक साहस दिखाया कि भाई चलिए हम छोड़ रहे हैं? नहीं ना, सारों का वही जब कुएं में भांग पड़ी है।
सवाल ये नहीं है सवाल ये है सवाल ये है।
भारत की राजनीति इतनी महंगी है, पैसा आता कहां से है? मैं तो चंदा देता नहीं, और मुझसे जो नीचे के लोग हैं ए के मिश्रा जी, वो भी चंदा नहीं देते। खरी बात तो ये है, वो रोटी खाएं कि चंदा दें। ठीक, सत्यनारायण की कथा में भी बड़ा नेता जाता है, किसी के यहाँ शोक व्यक्त करने जाता है तो भी प्राइवेट विमान से जाता है, चार्टर्ड से। ये पैसा कहां से आता है मिश्रा जी? ये ननकू और रज्जाक की हैसियत है कि दे दें? क्या आपको कांग्रेस को ऐसा लगता है? मैं बड़े फलक पर बात कर कह रहा हूं, मैं फिर स्पष्ट कर दूं, अडानी को कल जेल हो जाए बड़ा अच्छा, आज हो जाए बहुत अच्छा, ना हो उनकी किस्मत। ठीक, मैं किसी अडानी से प्रभावित नहीं, तब ये बात कह रहा हूं। क्या आपको लगता है कि देश में राजनीतिक स्तर मुद्दे के तौर पर इस मिजाज के मुद्दे कभी निर्णायक तौर पर स्थापित हुए हैं, कश्मीर से कन्याकुमारी, असम से गुजरात तक, जिन्होंने देश भर के चुनाव को प्रभावित किया हो, ऐसे किसी मुद्दे ने?
अमिताभ जी आपकी आवाज बहुत क्लियर नहीं आ रही है।
जी ओ जी, मैं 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 नहीं, मैं मैं संक्षेप में पूछ लेता हूं।
एक्चुअली मेरा फोन जो है डिस्कनेक्ट हो गया है, इसलिए प्रश्न मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। फिर से एक बार रिपीट करेंगे।
क्या कांग्रेस को ऐसा लगता है कि अतीत में ऐसा कोई उदाहरण है भारत की राजनीति में कि इस ढंग का कोई मुद्दा, चूंकि rahul gandhi का फोकस कल लगभग 80% अडानी पर था, क्या ऐसा कोई मुद्दा भारत की राजनीति में किसी कालखंड में निर्णायक मुद्दा बना है? उसकी तासीर वैसी है या भारत की राजनीति की जनता की तासीर दूसरी है? सब दल ये कहते हैं कि जनता के मुद्दे हम उठा रहे, ठीक, सब कहते हो, कहना भी चाहिए। इसका फैसला कैसे होगा कि किसने जनता के मुद्दे उठाए? इसका फैसला तो जनादेश से ही पता लगेगा। जनता के मुद्दे, ये एक ऐसा है जैसे अखंड रामायण होती है ना भैया हम लोगों में, लतीफ साहब, उसमें एक संपुट होता है, क्या कुछ चौपाई के बाद उसको फिर पढ़ा जाता है, एक कॉमन चौपाई होती है।
वैसा हो गया राजनीति में। हर दल ये कहता है कि जो बात हम उठा रहे हैं वही जनता का असली मुद्दा है। ठीक ठीक। असली घी का परीक्षण किया जा सकता है, लेकिन इसका परीक्षण कैसे हो कि असली मुद्दा जनता का कौन सा है, ये तो चुनाव से पता लगेगा ना। भाई दिल्ली में जो बात अरविंद केजरीवाल ने उठाई मैं उसको सही मानूंगा, मैं ना भाजपा की मानू ना कांग्रेस की, क्योंकि जनता ने उनको जिता के भेजा।
बिल्कुल सही बात है।
मैं इस मामले में बिल्कुल खड़ा हूं। अगर आम आदमी पार्टी जीत कर आई है, इसका मतलब जनता को अरविंद केजरीवाल की बात समझ आई, बाकी लोग गाल बजा रहे थे। कांग्रेस की सरकार थी, सुखराम के घर पैसा पकड़ा गया, सुखराम मंत्री थे। 16 दिन वाजपेयी जैसे आदमी की लीडरशिप में, पता नहीं इमरान लतीफ ने वो दृश्य देखे कि नहीं देखे, वाजपेयी जैसे व्यक्ति की लीडरशिप में 16 दिन parliament नहीं चली। क्या कांग्रेस का ना हम मानने को तैयार नहीं कि सुखराम खराब है। इतिहास बड़ा निर्मम होता है मित्र, सबकी गति वही है, इसलिए इतिहास को ना बदला जा सकता है ना मिटाया जा सकता है। ठीक, अरविंद के वो बयान भी इतिहास से कभी नहीं गायब हो सकते जिसमें उन्होंने सबको चोर बताया था, फिर बहुतों से माफी मांगी। इतिहास में सब रहता है, चाहे भाजपा हो चाहे कांग्रेस हो चाहे सपा हो चाहे बसपा हो, इतिहास से भाग के कहा जाएंगे। शालिनी दुआ वो कह रहे हैं इमरान लतीफ कि जब सब कह रहे हैं, और वही बात कांग्रेस भी कह रही है कि भाई जब सब कह रहे हैं तो आप मान क्यों नहीं जाते, जांच करा लीजिए, दूध का दूध पानी के पानी हो जाएगा, अडानी ने ठीक किया होगा बरी रहेगा, गलत किया होगा जेल जाए। अडानी को रिश्तेदारी है क्या?
ये जांच हो तो रही है।
बड़ा विचित्र है ये सब खेल। क्या राजनीति नहीं पड़ती बीच में तो हो सकता था अडानी दो चार दिन, पंद्रह दिन, महीने, दो महीने, चार महीने और झटके खाते। क्या राजनीति इतनी इतनी उसमें घुसी कि हालत ये हो गई बहत्तर घंटे में अडानी फिर टेक ऑफ कर गए। क्या इसका मतलब है कि सियासत जिसके पीछे लग जाएगी भैया उसको फायदा ही फायदा है फिर, क्योंकि जितना बवाल मचा उसके बाद तो हमको भी लग रहा था कि दो चार छह आठ महीने तो कमजोरी रहेगी, नहीं इतना गंभीर कोरोना हो गया, वो तो स्टॉक मार्केट बहत्तर घंटे में फिर हर हरा रहा है। इसके पीछे क्या फिर खेल है पांडे जी? क्या ये माने कि राहुल जी लोकसभा में उतना नहीं बोलते, कुछ लोग ये भी करें तो अडानी कुछ समय नुकसान में रहते, इनके बोलने के बाद शेयर और तेजी से भागे, इसको कैसे व्याख्या करेंगे? जो बात पांडे जी कह रहे हैं कि भाई, और जो बात शालिनी कह रही है उनमें द्वंद्व केवल इतना है, शालिनी कह रही है यानी सत्ता पक्ष कह रहा है कि जो नियामक संस्थाएं हैं, रेगुलेटरी एजेंसीज हैं, वो जांच कर रही हैं एक अपनी प्रक्रिया में, उनके जांच का सम्मान होना चाहिए।
जी।
एक विपक्ष कह रहा है कि जो सबसे बड़ी अदालत है जिसमें भारत चुन के हम भारत के लोग भी the people of India अपने रिप्रेजेंटेटिव भेजते हैं, उसी से एक जांच हो जाए ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी में, तो कौन सा नुकसान है? नहीं, ये अडानी उत्तर दे अडानी के न्यूएंसेस पर।
हाँ, हमारे को ईडी और
मैं काय को बहस में पढ़ूं, मेरे पास इतना समय नहीं कि मैं अडानी के एक एक विषय पर चर्चा करूं। जीवीके का भी वक्तव्य आया है, ठीक है ना, उसको भी सुनना पड़ेगा।
जी मैं मैं, मैं
इतनी काय को इतनी चिंता अडानी करे, आप लोग क्यों कर रहे हो इतना हंगामा? अडानी कम समझदार है और उनके जो औद्योगिक व्यापारिक प्रतिस्पर्धी हैं वो लड़ेंगे अडानी के खिलाफ। भाई जीवी के बोले आके ना कि हमको मारा, मार के तमंचा लगा के लिखाया, बोले ना, तुम बोलेगा तब ना बात होगी। जीवी के के बिहाफ पर कोई दूसरा बोले तो बात कैसे नहीं बनेगी, देश नहीं मानेगा। खैर मैं एक पुरानी बात बताता हूं, उससे ये समझ, रत्नाकर भाई अभी रुकना होगा, उससे ये समझ में आएगी
है ना कि केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग कहाँ किया जा रहा है, बता दे ये सत्ता पक्ष के ऊपर कितना ईडी सीबीआई का जांच कराए हैं, ये बता दे जरा मुझे।
कि ठीक नहीं नहीं नहीं, ये जीवी के को बोलना होगा,
और भी दो तीन नाम आपके दोस्त
बता दे
ठीक है
हैं।
मुझे ये।
ठीक है, रुकना होगा, रुकना होगा अभी। जीवी के को बोलना होगा, कांग्रेस राजघाट पर बैठ के कहे या प्रयागराज में बैठ के कहे तब भी देश नहीं मानेगा। जीवी अगर यह है कि जीवी के को जबरन लिया गया तो जीवी को बोलना तो पड़ेगा। आदमी जाता है कि हमको जान से मारने की धमकी दी तो कोई तीसरा थोड़ी रिपोर्ट लिखाता है यार, जिसको धमकी दी जाती वो नहीं रिपोर्ट लिखाएगा। अच्छा बात कर रहे हो, बोले नहीं हम जीवीके के प्रवक्ता हैं, आप जीवीके के प्रवक्ता हैं? नहीं नहीं, अडानी और जीवीके की लड़ाई, जीवीके को बोलने दीजिए, देश फैसला करेगा। खैर मैं एक उदाहरण बताता हूं, उससे समझ में आएगा ये बड़े लोगों का खेल कैसा होता है, उसमें सब शामिल है। पानी सुनिए, बड़ा मजेदार है। क्या इंदिरा जी प्रधानमंत्री थी तो एक महाराष्ट्रियन परिवार था पॉलिटिशियंस का, है, उनका नाम नहीं लूंगा, सबका नाम फिर बहुत बुराई भलाई करा देते हो आप लोग। तो वो लंदन गए पत्नी के साथ, वहां वर्ल्ड कप क्रिकेट का ये चल रहा था, गेंद बल्ले वाला खेल, उसमें उनको टिकट नहीं मिली पति पत्नी को। लौट के आए, इंदिरा जी से मिले, वो भी बड़े आदमी थे। तो उनने कहा भाई कैसा रहा लंदन का ट्रिप? बोले मैडम हमारा तो मूड खराब हो गया, पत्नी का भी। बोले क्यों? बोले वो टिकट ही नहीं, ए, नहीं ए, महाराष्ट्र के नहीं, ए, पश्चिम बंगाल के, पश्चिम बंगाल के, और वो पाइप पीते थे। इतना उदाहरण, इतना हिंट दिए दे रहा हूं, ठीक, बड़े आदमी थे। तो उनने कहा क्यों? बोले टिकट ही नहीं मिली। बोले तुमको टिकट नहीं मिली ना? बोले मैडम अब तबीयत भुरभुरी हो रही है, अब मन कर रहा है हिंदुस्तान में ही वर्ल्ड कप करा दे। बोले करा देंगे हिंदुस्तान में। सब लोग सुनिएगा, बड़ा रोचक प्रसंग है।
एनकेपी साल्वे उस समय क्रिकेट बोर्ड में थे। एनकेपी साल्वे को बुलाया, इंदिरा जी ने पूछा, उनने कहा कि राम का नाम लो, यहाँ मैच होना मुश्किल, वर्ल्ड कप करा दे, है उबड़ खाबड़ मैदान, ना कोई होटल है, ना कुछ है, ना खर्चा है, ना पैसा है, बीसीसीआई जो वो बोर्ड है ये खुद ही चने मुरमुरे खा के जीवन काट रहा है, कहां से करा देंगे? तो इंदिरा जी ने कहा कितना पैसा लगेगा? बताया गया कि इतना पैसा लगेगा, पैसा भी नहीं खोलूंगा, मेरे पास है वृत्तांत पूरा। इंदिरा जी ने एक व्यक्ति को फोन लगाने के लिए कहा, वो व्यक्ति आए, तत्काल आओ, बोले मैं चाहती हूँ वर्ल्ड कप कराना। बोले ठीक है मैडम हो जाएगा। उन्हें कुछ नहीं पूछा, कितने कहा इन्वेस्टमेंट, बोले खर्चा होगा इतना, ठीक है। बोले मैं सालवे जी के साथ बैठ के कर लूंगा, आप निश्चिंत आपने कह दिया समझिए हो जाएगा। वो मालूम कौन थे? वो धीरू भाई अंबानी थे। ठीक, अब धीरू भाई अंबानी दान तो करने आए नहीं थे क्या? आपकी इच्छा के लिए जो आदमी उस जमाने में रिलायंस वर्ल्ड कप नाम से पैसा लगा रहा है, पचास लाख एक करोड़, उसको धर्म का काम करना होता तो धर्मशाला नहीं बनवाता, समझ रहे ना पांडे जी? इसलिए ये मान कर चलिए, इस बात में क्यों शर्माते हो कि सब लोग उसी कुएं का पानी पी रहे हो भाई? नेता होने का मतलब खुद खरीदना सामान बंद, यही ना नियम है, परंपरा है। कोई बंडी ले आया, कोई कुर्ता ले आया, कोई जूता ले आया, कोई जुराब ले आया, नहीं, नाश्ते का भी खर्चा नहीं, जो आ रहा मिठाई ला रहा वही डब्बा खुल गया, बट गया, ठीक है। ये नहीं हो रहा क्या? इसी को बड़े स्तर पर अंबानी, अंडा, अडानी, अंबानी के नाम पर देख लीजिए। जब जो सरकार में रहा, बड़ी कड़वी बात कह रहा हूं, जब जो सरकार में रहा उसकी देव मंदिर की तरह पूजा अर्चना हुई कि नहीं हुई देश भर के हर राज्य में, केंद्र में? कोई कहे कि नहीं हुई तो मैं खंडन कर दूंगा, प्रसंग बता दूंगा। छोटे छोटे राज्यों में भी पता लगा जी फलाने के समय में फलाना बिल्डर चमका, क्यों? वो अच्छा सीमेंट लगाने लगा था, नहीं ना, चुनाव में मदद की, बात खत्म हो गई। यही तरीका यही है ना, इसीलिए देश चौंकता नहीं है आप लोगों के बातों पर, क्योंकि वो तो नीचे देख रहा है ना, एटा में, इटावा में, फर्रुखाबाद में देख नहीं रहा है।
आ, मैं बताता हूं, अब रहे नहीं तिवारी जी, नरेंद्र तिवारी जी। एक बार मैं उनके पास बैठा रात में साढ़े दस बजे, तो पंद्रह बीस मिनट बाद पंत आए, जो उनके कैलाश पंत उनके निजी सहायक थे उस दौर में, अब तो पंत जी भी नहीं रहे। उन्होंने कुछ कान में कहा तो तिवारी जी बड़े विनम्र और सहृदय व्यक्ति थे, उन्होंने कहा कि अमिताभ जी आप पंद्रह बीस मिनट प्रतीक्षा और बैठ सकते हो, और एक जरूरी काम आ गया। मैंने आप बैठे, आप जाओ। लेकिन मैं तो पत्रकार, मैंने पता किया तो देश के बड़े औद्योगिक घराने के एक परिवार के सदस्य का आगमन मुझे बताया गया। लतीफ साहब सुन लीजिए आप भी, है ना, आगे काम आएगा। मैंने पूछा ये किस लिए आए हैं क्या? उन्होंने कहा कि कभी इनका रिश्ता बना, अब ये हर महीने किसी एक दिन आते हैं और पत्रम पुष्पम दक्षिणाम, हम्म, कोई वसूली नहीं, श्रद्धा से कि भाई अचकन है, कुर्ता है, पजामा है, खर्चा है, पानी है, है? ये सच नहीं देखा क्या किस आप लोगों ने? नहीं देखा? और इसी के बरस या ये सच नहीं है कि जो भी कारोबारी एक रुपया भी किसी पर खर्च कर रहा है वो उससे सवा रुपया जरूर अर्जित करेगा उसकी कृपा से। रत्नाकर सिंह जी जान लीजिए, ऐसा कोई काम नहीं तो वो कारोबारी कारोबारी बंद हो जाएगा उसका तो भैया। इसलिए मैं कहता हूं इस विषय को छोड़ें। अडानी सक्षम है निपटने के लिए, अडानी निपट ले। अडानी के विरोधी भी सक्षम है, उनकी लड़ाई कोई अमिताभ अग्निहोत्री से तो है नहीं। क्या मुकदमा करें, प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, बोलें, सुप्रीम कोर्ट जाए, हाई कोर्ट जाए, इंटरनेशनल कोर्ट जाए, हम तो करें, कुछ तो करो, हम भी देखेंगे। सच सच्चे का बोलबाला, काले का मुंह, झूठे का मुंह काला, लड़ो, लेकिन कोई जीवी के आए तो अडानी झेलेंगे। जब देश में अडानी नहीं थे तब भी देश चल रहा था, अडानी है तब भी चल रहा, अडानी नहीं रहेंगे तो भी चलेगा। इसलिए मैं किसी व्यक्ति कारोबारी को इतना महत्व भी नहीं देना चाहता, ये जान लीजिए। मूल विषय आज हम जिसके लिए रखे थे वो इसके लिए रखे थे कि rahul gandhi ने एक बड़ी यात्रा की, उसके बाद ये पहला मुचेटा था, पहला मुकाबला था। क्या ऐसा नैरेटिव देश में सेट कर पाई कांग्रेस जो भाजपा को दबाव में ला पाए?
और अगर कांग्रेस को ये लगता है कि हाँ हम ऐसा नैरेटिव सेट कर लिए रत्नाकर जी, तो इम्तिहान में बैठना होगा। टीवी डिबेट किसी को लाभ नहीं, अपने अवसर नहीं देंगे, लाभ नहीं देंगी। मध्य प्रदेश में इम्तिहान हो जाएगा और नौ राज्यों में इम्तिहान हो जाएगा, उनका चुनाव निपटेगा, चौबीस में बड़ा इम्तिहान हो जाएगा। अभी हाफ ईयरली, फिर समझ लो सालाना। अगर कांग्रेस 2024 का चुनाव जीत कर आ जाए तो rahul gandhi की सारी चार्जशीट सत्य मान ली जाएगी। एक बात कहता हूं, 2009 में मिश्रा जी आपके काम आएगा यह आंकड़ा, 2009 में जब आडवाणी भाजपा के उम्मीदवार थे प्राइम मिनिस्टरशिप के, इकतालीस करोड़ लोगों ने वोट किया। मेरी बात को ध्यान सुनिएगा। उसमें कांग्रेस को रत्नाकर सिंह 12 करोड़ लोगों ने वोट दिया था नौ में, ठीक। 2019 में इकसठ करोड़ लोगों ने वोट किया, 61 करोड़ भारत में। कांग्रेस को उसमें भी 12 ही करोड़ वोट मिला। यानी जो नया 10 वर्ष में 20 करोड़ वोटर नया वोट कर गया, लेकिन कांग्रेस का वोट नहीं बढ़ा। वो 2009 का जो वोटर है 12 करोड़, वो वो है जिसने इंदिरा जी को देखा, इसलिए वो वोट कर, कर, कर रहा था आपको। जिन्होंने केवल rahul gandhi को ही देखा है वो वोट नहीं कर रहे। ये नहीं आंकड़ा देखते हैं आप लोग, इसमें तो भाजपा का भी कोई रोल नहीं, आपके किसी विरोधी का कोई रोल नहीं, ये तो विशुद्ध 24 कैरेट सोने की तरह खरा आंकड़ा है। 20 करोड़ लोग नए जुड़े जिन्होंने वोट किया। टोटल वोटर की बात नहीं कर रहा हूं, वोट पोल्ड की बात कर रहा हूं, वोट कास्ट। इकसठ करोड़ लोगों ने वोट दिया, आपको वोट फिर भी 12 करोड़ मिले। भाजपा को 7 करोड़ वोट दिया था 9 में, 41 करोड़ वालों वोट में 7 करोड़ मिला था, और 19 में कितना मिला? क्या ये जो नया भारत है, जो नया वोटर है, उसकी माइंडसेट, उसकी अभिलाषा, उसकी इच्छा, उसकी आकांक्षा इससे नहीं जुड़ती? नेहरू जी को देखने वाले तो अब नहीं रहे, लेकिन जिन लोगों ने इंदिरा जी का कार्यकाल देखा है वो वोट दे रहे हैं ना। क्या आपको नहीं लगता कि दो, एक दो चुनाव और होंगे? 24 में जो चुनाव, जब चुनाव होगा तो ये 70-71 करोड़ लोग वोट करेंगे, ऐसा एक आकलन है। इसमें भी आपका 12 करोड़ अगर रह गया तो फिर क्या स्थिति बनेगी महाराज? इस पर नहीं सोचना चाहिए।
देश में वोटर बढ़ रहा, वोट डालने वाली जो नई पीढ़ी आ रही है, उसमें कांग्रेस को स्वीकार्यता बढ़ानी होगी। लड़ाई को वहाँ ले जाना होगा। नेहरू जी से अब कुछ हासिल नहीं, ना भाजपा वालों को हासिल, ना आपको हासिल। सबको प्रणाम करिए, ठीक है, भारत के फाउंडर लोग हैं, अच्छे लोग हैं लड़ाई के, स्वतंत्रता के, उसे चुनाव में हासिल कुछ नहीं है, जान लीजिए। नेहरू जी की तारीफ करो तो और बुराई करो तो, भाजपा वाले बुराई करके कुछ नहीं हासिल कर सकते, आप तारीफ करके नहीं हासिल कर सकते। क्योंकि जो नया 20 करोड़ वोट पड़ा 2009 से और 2019 तक, वो नए भारत का वोट है। और rahul gandhi इस उम्र में अगर उनसे कनेक्ट नहीं करेंगे तो 15 साल बाद चुनाव में करेंगे जब खुद बुजुर्ग होंगे। ये बड़ा मसला है। इसलिए मैं कहता मुद्दे वो बनाइए जो जनता को समझ आए। दुल्हन वही जो पिया मन भाए, मुद्दा वही जिस पर जनता जुड़े। केजरीवाल को ये समझ आ गई थी बात, इसलिए वो जो पहले करते थे कि सब कुछ और बताते थे, फिर उसके बाद मुकदमा झेलते थे, फिर माफी मांगते थे, वो काम उन्होंने बंद कर दिया। उनने कहा ना भैया पानी बिजली टाइप के मामले में रहो और इधर चलने दो, समझ गए ना, और उसका रिजल्ट उनको मिला। इसलिए मैं कहता हूँ जनता के मुद्दों को समझिए। बड़े लोग अपनी लड़ाई लड़ लेंगे। ननकू और रज्जाक का मसला बड़ा है। ननकू और रज्जाक को क्या इस विषय में इंटरेस्ट है, ये तो पता करा लेते कम से कम कहीं से नीचे से, या उसके लिए समस्या है। अगर उत्तर प्रदेश में है तो समस्या है छुट्टा जानवर। पांडे जी मेरी बात से सहमत होंगे। उसे पूछे विश्व की सबसे बड़ी समस्या क्या है, वो कहेगा ये है। ये तो समझना होगा ना। आर्थिक सम्मेलन से चीजें नहीं बनेंगी, सिर्फ मैं ये कहने आया। धन्यवाद।